C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा एक की गणित की ध्वनि पुस्तक आनंदमय।
पाठ छह, सब्जियों की खेती।
पृष्ठ चौसठ। यहाँ पे एक चित्र बना हुआ है। दिन का समय है। एक गाँव का दृश्य दिखाया गया है, जहाँ पर एक खेत है और इस खेत में एक महिला और एक पुरुष अलग-अलग सब्जियों को उगा रहे हैं और उन्हें काट रहे हैं।
रूमी और शम्मी खेत से सब्जियाँ लाने में एक दूसरे की सहायता कर रहे हैं। प्रत्येक के पास एक-एक टोकरी है और वे सब्जियाँ उन टोकरियों में रख रहे हैं।
पृष्ठ पैंसठ। क। यहाँ पर तीन सब्जियों की टोकरी के चित्र बने हुए हैं। पहली टोकरी रूमी की है, दूसरी शमी की टोकरी है और तीसरी टोकरी में दोनों के पास कुल कितने टमाटर हैं वो बताया गया है। लिखा है सात टमाटर और पाँच टमाटर मिलकर बारह टमाटर होते हैं, यानी सात जमा पाँच बराबर रिक्त स्थान।
ख, एक टोकरी में नौ गाजर और दूसरी टोकरी में चार गाजर हैं। आपको बताना है नौ जमा चार कितने होते हैं।
ग, यहाँ पर दो चित्र बने हुए हैं। दोनों चित्रों में एक-एक टोकरी और उन टोकरियों में कुछ मूलियाँ हैं। एक टोकरी में आठ मूली और दूसरी टोकरी में आठ मूली हैं। आठ जमा आठ बराबर रिक्त स्थान।
परियोजना कार्य। अपने घर, स्कूल, आसपास सब्जियों के कुछ पौधे उगाइए। अपने मित्रों एवं परिवार को अपने अनुभव बताइए एवं उगाए गए पौधों का ध्यान रखिए। आप कागज पर बढ़ते हुए पौधों का चित्र बना सकते हैं या उनके चित्र लगा सकते हैं।
पृष्ठ छियासठ।
मोती और माला, आओ खेलें।
यहाँ पर एक कक्षा का चित्र बना हुआ है। कक्षा में एक अध्यापिका हैं और साथ ही साथ दो छात्र और एक छात्रा। अध्यापिका कहती हैं,
दिखाइए कि आप बारह और चार को गिनलड़ी में कैसे जोड़ेंगे।
अध्यापिका के हाथ में एक गिन लड़ी है। तभी एक बच्चा कहता है,
मैं पहले बारह मोती गिनूँगा और फिर चार आगे गिनूँगा। तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह।
पृष्ठ सड़सठ।
दिखाइए कि आप इसे कैसे गिनेंगे।
यहाँ पे चार चित्र बने हुए हैं। इन चारों चित्रों में गिन लड़ियाँ हैं। इन गिन लड़ियों में कुछ मोती रंगीन हैं और कुछ मोतियों पे रंग नहीं है। यहाँ पर कुछ संख्याएँ दी गई हैं। आपको इन संख्याओं के अनुसार यहाँ पर मोतियों में रंग भरने हैं और कुल संख्या कितनी हुई ये भी चिन्ह के माध्यम से बताना है। जैसे तेरह जमा चार बराबर सत्रह।
ऐसे ही चौदह जमा पाँच बराबर रिक्त स्थान, छह जमा आठ बराबर रिक्त स्थान, पाँच जमा सात बराबर रिक्त स्थान।
कूदिए और जोड़िए। यहाँ पर संख्या एक से बीस तक की संख्या पट्टी दी गई है। आपको अलग-अलग संख्याओं को जोड़ के गिनना है और उनका कुल कितना हुआ ये रिक्त स्थान में लिखना है। साथ ही साथ दूसरी सूची में कुल संख्या दी गई है। आपको बताना है कि किन दो संख्याओं का जमा करके यह कुल संख्या बनती है। उदाहरण के लिए लिखा हुआ है आठ जमा पांच बराबर तेरह और पांच जमा तीन बराबर आठ।
ऐसे ही तेरह जमा तीन बराबर रिक्त स्थान, दो जमा सोलह बराबर रिक्त स्थान, चार जमा बारह बराबर रिक्त स्थान, रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर तेरह, रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर दस, रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर अठारह।
अपने तरीके से जोड़िए। क सपना के पास बारह रंगीन पेंसिलें हैं और गौरी के पास छह रंगीन पेंसिलें हैं। दोनों के पास कुल कितनी पेंसिलें हैं?
सपना ने इस प्रकार हल किया। बारह के आगे छह और गिने, मिलकर हुए अठारह। बारह जमा छह बराबर अठारह।
शिक्षक जोड़ की प्रक्रिया पर बातचीत करें कि बच्चे किस प्रकार बारह गिनते हैं एवं उसमें छह कैसे जोड़ते हैं। बच्चों द्वारा अपनाई गई कार्यनीतियों पर चर्चा करें। पृष्ठ अड़सठ।
गौरी ने इसे इस प्रकार हल किया। बारह जमा छह यानी दस जमा दो जमा छह यानी दस जमा आठ बराबर अठारह।
क्या आप इसे किसी अन्य तरीके से हल कर सकते हैं? प्रयास कीजिए और अपने शिक्षक से चर्चा कीजिए।
ख, अमन के पास आठ लड्डू हैं एवं चरणजीत ने छह लड्डू खरीदे। दोनों के पास कुल कितने लड्डू हैं? रिक्त स्थान में भरिए।
ग, शीना के पास बारह चूड़ियाँ हैं। उसकी बहन ने छह चूड़ियाँ और दी। अब उसके पास कुल कितनी चूड़ियाँ हैं? रिक्त स्थान भरिए।
आओ करें। आप पिकनिक पर क्या ले जाना पसंद करेंगे? अपने मित्र के साथ चर्चा कीजिए। चर्चा के पश्चात इन वस्तुओं के चित्र नीचे बनाइए एवं आवश्यकता अनुसार उनके सामने संख्या लिखिए। यहाँ पर एक चौकोर आकार का रिक्त स्थान दिया गया है। आपको इस रिक्त स्थान पर पिकनिक पर ले जाने वाली वस्तुओं के चित्र बनाने हैं एवं आवश्यकता अनुसार उनके सामने उनकी संख्या लिखनी है। पृष्ठ उनहत्तर।
घटाव। कुछ अन्य संख्याओं के साथ घटाव कीजिए और लिखिए। इस चित्र में केले के तीन समूह दिए गए हैं। पहले चित्र में दिखाए गए हैं पंद्रह केले। दूसरे चित्र में दिखाया गया है कि पंद्रह केलों में से नौ केले खा लिए गए हैं। बाकी बचे छह केले, यानी पंद्रह घटा नौ बराबर छह।
यहाँ पर अभ्यास के लिए कुछ प्रश्न दिए गए हैं। प्रश्नों में चित्र के माध्यम से संख्याओं को बताया गया है। क, सोलह घटा चार बराबर रिक्त स्थान।
ख, बारह घटा पाँच बराबर रिक्त स्थान।
ग, चौदह घटा सात बराबर रिक्त स्थान।
घ, सोलह घटा छह बराबर रिक्त स्थान।
अंग, पंद्रह घटा पाँच बराबर रिक्त स्थान।
च, पंद्रह घटा शून्य बराबर रिक्त स्थान।
छ, सत्रह घटा नौ बराबर रिक्त स्थान।
ज, तेरह घटा तीन बराबर रिक्त स्थान।
पृष्ठ सत्तर।
आगे कूदो, पीछे कूदो। अंजलि और रेणु कूदने का खेल खेल रही हैं।
यहाँ पर एक चित्र दिया गया है। चित्र में अंजलि और रेणु एक संख्या पट्टी पर खेलते हुए एक दूसरे से बात करती हैं। अंजलि कहती है,
रेणु, मैं छह से आगे दो कदम कूद रही हूँ।
फिर रेणु बोलती है।
मैं पंद्रह से पीछे सात कदम कूद रही हूँ।
रेणु दोबारा कहती है।
अरे, हम दोनों एक ही स्थान पर पहुँच गए।
जोड़िए, घटाइए और मिलान कीजिए। यहाँ पर तीन सूचियाँ दी गई हैं। पहली सूची में दो दो अंकों के जमाव को दिखाया गया है। मध्य सूची में कुल संख्या दी गई है और दाईं ओर की सूची में अलग-अलग संख्याओं के घटान को दिखाया गया है और दाहिनी सूची में अलग-अलग संख्याओं में से कुछ संख्याओं को घटा के लिखा गया है। अब हमें जोड़ने और घटाने के बाद एक ही कुल संख्या पर पहुँचना है। उदाहरण के लिए आठ जमा सात भी होता है पंद्रह और सत्रह घटा दो भी होता है पंद्रह। ऐसे ही आपको अलग-अलग कुल संख्याओं पर पहुँचना है, जमा और घटा करके। बाईं ओर दी गई और संख्याएँ हैं नौ जमा नौ, दस जमा दो, सोलह जमा एक और ग्यारह जमा तीन।
मध्य सूची की दूसरी संख्याएँ हैं बारह, चौदह, सत्रह और अठारह।
दाहिनी ओर दी गई सूची में जो संख्याएँ दी गई हैं वो कुछ इस प्रकार हैं। पंद्रह घटा तीन, अठारह घटा एक, अठारह घटा शून्य और सोलह घटा दो।
ऐसे ही और प्रश्न बनाएँ और बच्चों से पूछें। प्रश्नों के उत्तर बताने के स्थान पर हल करने के तरीकों पर बातचीत करें। बच्चों को प्रश्न हल करने के अपने तरीके बताने दें।
पृष्ठ इकहत्तर।
इन्हें भी कीजिए। का एक कुम्हार के पास नौ दिए थे। उसने पाँच दिए बेच दिए। फिर उसने सात और दिए बनाए। अब उसके पास कुल कितने दिए हैं? रिक्त स्थान भरिए।
यहाँ पर एक चित्र बनाया गया है। इसमें एक कुम्हार बनाया गया है और साथ ही साथ एक महिला है जो कुम्हार को पैसे देकर उनसे दिए खरीद रही हैं। दिन का वक्त है। आपको यह बताना है कि कुम्हार जिनके पास नौ दिए थे, उसमें से जब उन्होंने पाँच दिए बेच दिए और उसके बाद उन्होंने सात दिए और बनाए, तब उनके पास कुल कितने दिए हुए?
ख बस में पहले स्टॉप पर छह बच्चे चढ़े। दूसरे स्टॉप पर बस में आठ बच्चे और चढ़े।
तीसरे स्टॉप पर सात बच्चे बस से उतर गए। अब बस में कुल कितने बच्चे हैं? रिक्त स्थान भरिए।
यहाँ पर एक चित्र बना है। चित्र में एक स्कूल बस है और स्कूल बस में कुछ बच्चे बनाए गए हैं। साथ ही साथ वाहन चालक बस को चला रहे हैं।
ग, बस में कुल 18 सीटें हैं। इसमें पहले से नौ बच्चे बैठे हैं। गाड़ी में कितने बच्चे और बैठ सकते हैं? रिक्त स्थान भरिए।
घ, कुलजीत अपने डिब्बे में चौदह टॉफियाँ लेकर आई। कुछ टॉफियाँ अपने मित्रों को बांटने के बाद उसने देखा कि डिब्बे में छह टॉफियाँ बची हैं। उसने मित्रों को कितनी टॉफियाँ बांट दी? रिक्त स्थान में लिखिए।
अंग, रमन ने बारह केले खरीदे और उनमें से कुछ केले खा लिए। उसके पास पाँच केले बचे। उसने कितने केले खाए? रिक्त स्थान में भरिए।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा 1 की गणित की ध्वनि पुस्तक आनंदमय। वाचन स्वर वैभव श्रीवास्तव और ममता मलकानी। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो। ध्वनियांकन मयंक कुमार। निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती। निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.